हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको जीके का chapter number 43 human body quiz के बारे में बताऊँगी, जिसका मतलब है आपका कि मानव शरीर की प्रश्नोत्तरी। देखो बच्चों, name the following a sense organs that also helps the body to keep it balance. एक ऐसा सेंस ऑर्गन्स जो मदद करता है हमारी बॉडी को बैलेंस में बनाने के लिए। कौन सा होता है वो organs? Ear, E A R, ear. Second देखो बच्चों, these light and spongy organs are the main organs for breathing. एक ऐसा ऑर्गन्स जो कि हमारे पूरे शरीर को सांस लेने में मदद करता है, उसको क्या कहते हैं? Lungs, L U N G S, lungs. Third देखो बच्चों, it is the largest gland in our body. एक बहुत बड़ा ग्लैंड जो हमारी बॉडी में है वो क्या है? Liver, L I V E R, liver. Fourth देखो बच्चों, this part keeps on pumping blood to all parts of the body. एक ऐसा पार्ट बॉडी में जो हमारी पूरी बॉडी में खून, रक्त, रक्त को, रक्त पंप पर रहता है, ठीक है, उसको कहते हैं हम क्या कहते हैं? Heart, H E A R T, heart. Fifth देखो, this food is digest here. एक जहाँ पर हमारा फूड जो है डाइजेस्ट होता है, मतलब कि हमारा खाना पचाया जाता है, भोजन, उसको क्या कहते हैं? Stomach, S T O M A C H, stomach. Next देखो बच्चों, six, some time called a gullet. This is a muscular tube through which food passes from the mouth to the stomach. इसका मतलब है बच्चों, यह एक ग्लेट की तरह है, जिसको हम कह सकते हैं कि यह एक मस्कुलर ट्यूब है जो हमारी, जिसके माध्यम से हमारा जो खाना है वो मुँह से पेट तक पहुँचता है। लिखा है ना, from the food to the, from the food to the stomach. उसको क्या कहते हैं बच्चों? Oesophagus, oesophagus, O E S P H A G E S, oesophagus. Seven, It controls the movement of all part of the body. एक ऐसा बॉडी का पार्ट जो कि हमारे पूरे शरीर को कंट्रोल में रखता है, उसको क्या कहते हैं? सभी पार्टों को कंट्रोल में रखता है, हमारे शरीर के सभी पार्टों को, उसको कहते हैं brain. B R A I N, brain. Eighth देखो बच्चों, the largest organs of the human body. सबसे बड़ा ऑर्गन्स जो हमारी पूरी बॉडी में है उसको क्या है? पूरी बॉडी में हमारा सबसे बड़ा सेंस ऑर्गन्स कौन सा है? वो है हमारा skin, S K I N, skin. Next देखो बच्चों, nine, they filter over waste and excess water. एक ऐसा ऑर्गन्स जो हमारे वेस्ट, वेस्ट मतलब बेकार, और एक्सेस वाटर मतलब अतिरिक्त वाटर को फिल्टर करता है, वो क्या है? Kidney, K I D N E Y, kidney. Ten देखो बच्चों, this gland is located at the base of our neck. यह it produce a hormones, hormones that control how waste cell burn food to release energy. यह हमारे गर्दन के आधार पर स्थित है। ओवर नेक मतलब हमारे गर्दन के आधार पर स्थित है। यह हार्मोन्स प्रोडक्ट करता है जिससे कि हमारे, हमें जो हमारा खाना है वो एनर्जी में बदल जाता है। ठीक है, इसको, इस ऑर्गन्स को क्या कहते हैं? Thyroid, T H Y R O I D, thyroid. बच्चों मैंने आपको ये समझा दिया है। अब आपको ये सभी काम आपको बुक में और कॉपी में करना है, ठीक है, और साथ में लर्न भी करना है।